आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तैयारी आप लोगों की बहुत अच्छी चल रही होगी और घर में आप सब सेफ होंगे। तो बेसिकली आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं Unless और Until के बारे में। ये जो कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को लेके बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, चाहे आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तब भी, या फिर अगर जनरल स्पीकिंग में हम बात करें या स्पोकन इंग्लिश में बात करें, वहाँ पे भी ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। और अक्सर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि Unless यूज़ करूँ, Until यूज़ करूँ, क्योंकि दोनों के मीनिंग एक जैसे लगते हैं। और अगर आप इसको हिंदी से सीखने की कोशिश करोगे तो फिर तो आप बिल्कुल भी डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाओगे, आपको दोनों ही सही लगेंगे सेंटेंस के अंदर कि Unless भी जच रहा है और Until भी जच रहा है, है ना। तो शब्दों को जचाना नहीं है, फीलिंग से नहीं करना है, थोड़ा कॉन्सेप्ट के साथ और थोड़ा लॉजिकल तरीके से अप्रोच करने की कोशिश करते हैं। तो पहले मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट सिखाता हूँ इनसे रिलेटेड, कुछ एक्सेप्शंस हैं वो बताता हूँ, फिर कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी देखेंगे। आप ये भी देखिए कि आपने जो कॉन्सेप्ट सीखा वो इम्प्लीमेंट हो भी रहा है या नहीं हो रहा, या बस थ्योरी थ्योरी सीख ली, क्योंकि थ्योरी से ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन ज़रूरी है, है ना। तो कुछ पाँच दस सेंटेंसेस देखेंगे बढ़िया वाले, आप देखिएगा कितना आप स्कोर कर पा रहे हैं, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं पहले Unless की, उसके बाद बात करेंगे Until की। तो Unless की अगर मैं इंग्लिश में बात करूं तो ये बेसिकली ये डिनोट करता है कंडीशन को, ये कंडीशन को इंडिकेट करता है, सामने देखो लिखा भी हुआ है। और इसका इंग्लिश में मीनिंग होता है एक्सेप्ट if. अगर आपको एक्सेप्ट if नहीं समझ में आ रहा तो आप समझ लीजिए कि इफ़ ही है, एक्सेप्ट if और इफ़ एक ही चीज़ है, ठीक है। तो Unless बेसिकली कंडीशन को डिनोट करता है। और अगर आप हिंदी में इसका शाब्दिक मीनिंग पूछना चाहेंगे तो हिंदी में इसे कहते हैं यदि नहीं। मैं यहाँ पे लिख दूँ यदि नहीं, ठीक है, हिंदी में इसे ये कहते हैं। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि हिंदी से ना करें, क्योंकि हिंदी से करोगे तो फिर वही वाली बात होती है, ट्रांसलेशन में ना एरर हो ही जाती है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ आपने और नोट करी, जो Unless है ये एक तरीके का नेगेटिव वर्ड है, क्योंकि इसका मतलब होता है यदि नहीं या फिर अगर नहीं, एक ही तो बात है, तो एक नेगेटिव वर्ड भी होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल देखिए, उसने कहा you can not get a job unless you have experience. मैंने आपको पहले भी कहा कि ये जो Unless टर्म है ये हमेशा कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। जैसे अगर ये वाली कंडीशन फुलफिल नहीं होगी तो ये भी नहीं होगी। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, यदि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको जॉब भी नहीं मिलेगी। तो Unless जो वर्ड है यहाँ पे कंडीशन को डिनोट कर रहा है, Unless ये चीज़ नहीं है तो ये भी नहीं है। जैसे अगला सेंटेंस आप लोग देखें, most wild animals won't attack unless they are provoked. Provoke का मतलब उकसाना, उनको छेड़ना या उनको पत्थर मारना। अब जैसे आप अपने गली से जा रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, है ना, और रास्ते में कुत्ते बैठे हैं, गाड़ी के नीचे बैठा है या कहीं पे बैठा है, तो आपको क्या मतलब, आप अपना निकलिए, वो अपना बैठा हुआ है, लेकिन आप उसे छेड़ेंगे, उसे भगाएंगे तो फिर तो आपको काटेगा ही ना। ऐसे ही बंदरों के साथ भी होता है, है ना। अब बंदर अपने रास्ते से जा रहे हैं जा रहे हैं, हम बेवजह डर के ना उनको भगाने की और मारने की कोशिश करते हैं, फिर तो आपको वो छेड़ेंगे ही ना। तो यहाँ पे एक कंडीशन रखी जा रही है, अगर आप उनको प्रोवोक नहीं करेंगे, अगर आप उनको छेड़ेंगे नहीं तो वो आप पे अटैक भी नहीं करेंगे। समझ में आया पॉइंट? अगर ये कंडीशन नहीं होती है तो फिर ये भी नहीं होगी। तो सिंपल सी बात है कि जो Unless है वो हमेशा कंडीशन डिनोट करता है, इफ का सेंस देता है। अगर ये नहीं तो ये नहीं, ये नहीं तो वो भी नहीं।
समझ में आया? अभी हम Until देखेंगे और फिर दोनों का मिक्सचर देखेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए, वहीं दूसरी तरफ जो Until होता है इसका मतलब होता है जब तक नहीं। क्या मैं साइड में लिख दूं? इसका मतलब है जब तक नहीं, ठीक है। और ये भी एक तरीके का नेगेटिव वर्ड होता है क्योंकि इसमें भी नहीं आप देख पा रहे हैं ना, ये भी एक नेगेटिव वर्ड है और ये टाइम को डिनोट करता है। जहां एक तरफ जो Unless था वो कंडीशन को डिनोट करता था, वहीं दूसरी तरफ जो Until है वो टाइम को डिनोट करता है और इसका मतलब होता है अप टू द टाइम, इस समय तक। हमेशा ये कुछ ना कुछ डेफिनेट टाइम या पीरियड की बात करेगा। सर वो कैसे? एग्जाम्पल देखिए, उसने कहा audience listened carefully until he spoke. He कोई स्पीकर होगा, अब जब तक उसने बात करी तब तक ऑडियंस ने उसकी बातों को सुना। Until he spoke, इसका मतलब जब तक नहीं भी होता और जब तक भी होता, मैं साइड में लिख देता हूं, ये दोनों सेंस देता है, ठीक है। वैसे जब तक आपका टिल भी होता है, लेकिन टिल वाली बात हम और किसी वीडियो में करेंगे, ठीक है। अभी आप Unless और Until को समझो, फिर हम टिल और Until को भी समझेंगे, ठीक है। तो Until एक तरीके का नेगेटिव भी कॉनोटेशन देता है और पॉजिटिव भी देता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे इस वाले सेंटेंस में क्या सेंस आ रहा है कि audience listened carefully until he spoke, मतलब जब तक उसने बात करी तब तक ऑडियंस ने सुना। तो एक टाइम पीरियड हुआ ना, कुछ देर तक बात की होगी, एक घंटा, दो घंटा, आधा घंटा, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, जब तक वो बोला तब तक लोगों ने सुना। तो आप ध्यान से देखिए यहाँ टाइम को शो किया जा रहा है, टाइम को शो किया जा रहा है तो फिर Until आया, Unless नहीं आ सकता यहाँ। जैसे no one is allowed to leave the classroom until the exam was over, यहाँ पे Until जब तक नहीं का सेंस दे रहा है और यहाँ पे ऊपर वाले में जब तक का सेंस दे रहा था। एग्जाम्पल के तौर पे ध्यान से देखो कि जब तक ये सिचुएशन जो है पूरी नहीं हो जाती है तब तक कोई ये भी नहीं करेगा। अब एग्जाम ओवर होने का एक पीरियड होता है ना भाई, दो घंटे चला एग्जाम, तीन घंटे चला, तो जब तक एग्जाम ओवर नहीं हो जाता तब तक कोई बाहर भी नहीं जा सकता। तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे एक टाइम पीरियड है, यहाँ पे अब कंडीशन नहीं है, ये टाइम पीरियड, एग्जाम ओवर नहीं हो जाता तब कोई बाहर भी नहीं जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इतना तो डिफरेंस समझ में आ गया कि Unless कंडीशन शो करता है और Until आपका टाइम शो करता है। बेसिक सी बात है। अभी हम क्वेश्चंस देखेंगे, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। एक टर्म आपने और सुना होगा Until एंड Unless, दोनों साथ में भी यूज होता है, बहुत बार आपने सुना होगा। एक्चुअल में आप Unless की जगह Unless एंड Until भी बोल सकते हैं साथ में, और Until की जगह Until एंड Unless भी बोल सकते हैं साथ में। कहने का मतलब चाहे ये वाला केस हो टाइम वाला, चाहे Unless वाला केस हो कंडीशन वाला, दोनों केसेस में आप दोनों शब्दों को साथ में भी रख सकते हैं, लेकिन ये चीज़ इनफॉर्मल होती है। फिर दोनों में डिफरेंस ही क्या बचा? ऐसे तो कहीं पे भी जहाँ आपका मन करेगा Until Unless साथ में लगा दोगे, नहीं, ये थोड़ी सी इनफॉर्मल कंडीशन होती है, ये इनफॉर्मल सिचुएशन है। ये बस चीज़ों पे जोर डालने के लिए, जैसे बोलचाल की भाषा में हम चीज़ों को जब एग्जैजरेट करते हैं, थोड़ा जोर डालते हैं, एम्फेसाइज करते हैं या एम्फेसिस करते हैं किसी चीज़ को। एम्फेसिस बेसिकली एक नाउन होता है और एम्फेसाइज एक वर्ब होती है। एम्फेसिस का मतलब जोर और एम्फेसाइज का मतलब जोर डालना, तो ये जोर देने के लिए यूज़ होता है बेसिकली, ठीक है। ये दोनों जब साथ में आते हैं, जैसे देखो मैंने पहले वाला सेंटेंस ही यूज़ किया है, you can not get a job unless and until you have experience.
कि जब तक ये, यदि आप आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको जॉब भी नहीं मिलेगी, बस थोड़ा जोर डाल दिया मैंने, एक्सपीरियंस नहीं है तो जॉब भी नहीं मिलेगी, जोर डाला इसके ऊपर। वही देखो पिछले वाला सेंटेंस उठाया मैंने कि जब तक एग्जाम ओवर नहीं होता तब तक कोई नहीं जाएगा। तो अब टीचर थोड़ा स्ट्रिक्ट तरीके से बोल रहा है, एग्जाम ओवर नहीं होगा ना जब तक कोई भी नहीं जाएगा बाहर, तो जोर डाला जा रहा है। ये थोड़ा इनफॉर्मल है, एग्जामिनेशन में आपको देखने को नहीं मिलेगा, बोलचाल की भाषा में आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको तीनों पॉइंट समझ में आ गए तो मैं एक छोटा सा पॉइंट आपको और समझाना चाहता हूँ कि जैसा मैंने आपको कहा कि Until और Unless नेगेटिव वर्ड हैं, तो अगर ये नेगेटिव हैं तो इनके साथ कभी नोट का यूज़ भी नहीं होगा, ये डबल नेगेटिव हो जाएंगे वरना, और डबल नेगेटिव इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं यूज़ होता। तो ना ही इनके साथ नोट का यूज़ होगा और ना ही इनके साथ नेवर का यूज़ होगा, इस बात को समझिएगा। जैसे unless you do not work hard you will not pass. आपने देखा अगर ये कंडीशन नहीं होती तो ये भी नहीं होगी, मेहनत नहीं करोगे तो पास भी नहीं होगे। अब Unless तो आया वो तो, तो ठीक है, लेकिन Unless एक नेगेटिव वर्ड है उसके साथ नोट का यूज़ नहीं करते। अब नोट हटाया तो फिर डू भी नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि डू या डज का यूज़ या तो नेगेटिव में होता है या इंटेरोगेटिव में होता है। तो नोट तो आपने हटा दिया तो फिर आपको डू भी हटाना पड़ेगा, क्या बनेगा? Unless you work hard. अब हो सकता है कुछ बच्चों को ये पॉइंट समझ में नहीं आया कि मैंने ये वर्क कैसे कर दिया, तो आपको पता है ना सिंपल प्रेजेंट टेंस क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस। इसका नेगेटिव क्या बनता है? Subject plus do does plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म, यही बनता है ना नेगेटिव। और इंटेरोगेटिव क्या बनता है? Do does आता है, फिर सब्जेक्ट आता है और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और एंड में लगाते हैं क्वेश्चन मार्क। तो जब मैंने कहा कि Unless एक नेगेटिव वर्ड है तो सबसे पहले आपने उसके साथ नोट हटाया, फिर आपने देखा कि यार डू बचा हुआ है यहाँ पे, लेकिन do does का यूज़ या तो नोट के साथ होता है वो तो हटा ही दिया, या इंटेरोगेशन में होता है, ऊपर इंटेरोगेशन है ही नहीं। कहने का मतलब ना ये स्ट्रक्चर ना ये स्ट्रक्चर, अब ये वाला स्ट्रक्चर यूज़ करना पड़ेगा जिसमें you plural है तो आगे वर्ब को भी प्लूरल करेंगे। अगर यहाँ सिंगुलर होता, यू की जगह कुछ ही शी होता तो इसे वर्क्स कर देते, सिंगुलर कर देते। क्या मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है? जैसे unless you work hard you will not succeed. एक Until वाला भी देख लो, please do not switch on the TV until I won't complete the homework. आप एक बात को समझ लीजिएगा कि नोट सिर्फ उस वाले क्लोज से हटाना है जिस क्लोज में Until है, जिस पार्ट में Until है। Until Until के साथ ये वाला पार्ट है ना, इस पार्ट से नोट हटाना है, ये नहीं कि आप कहीं से भी हटा देंगे, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। क्या मेरा पॉइंट समझ में आया? मैंने क्या कहा आपको कि please do not switch on the TV until I won't complete the homework. जब तक मैं कंप्लीट नहीं कर लेता, मतलब जब तक ये टाइम नहीं हो जाता तब तक आप प्लीज़ टीवी को ऑन मत करो, मैं पढ़ाई कर रहा हूँ। तो टाइम तो शो कर रहा है, लेकिन आप देखिए Until के साथ नोट नहीं आता। अच्छा, मैं एक चीज़ आपको और सिखाना चाहता हूँ कि Until के साथ हम कभी विल शैल का भी यूज़ नहीं करते, क्योंकि ये वोंट का मतलब will not है ना, ये वोंट का मतलब will not है ना। Until और Unless जैसे शब्दों के साथ हम कभी will shall का भी यूज़ नहीं करते, हमेशा सिंपल प्रेजेंट टेंस का यूज़ होता है। तो आपने पहले नोट हटाया क्योंकि Until एक नेगेटिव वर्ड था, उसके बाद आपने will shall भी हटाया, सिंपल प्रेजेंट टेंस लगाना है और सिंपल प्रेजेंट टेंस क्या होगा, until I complete the homework, simple सी बात होगी, हाँ कि ना। तो please do not switch on the TV until I complete the homework. क्या दोनों पॉइंट क्लियर है? अगर क्लियर है तो मैं आपसे मिसलेनियस सेंटेंसेस पूछ सकता हूँ। अगर मिसलेनियस आप करोगे तभी आपको पता लगेगा आपको कितना समझ में आया। तो मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, Unless कंडीशन को डिनोट करता है, Until टाइम को डिनोट करता है, Unless का मतलब जब यदि नहीं और Until का मतलब जब तक नहीं और जब तक भी होता है, ठीक है। और फिर एक टर्म होता है Until एंड Unless, ये जोर डालने के लिए यूज़ होता है। और फिर एक पॉइंट और बताया था कि ये नेगेटिव वर्ड्स होते हैं, इनके साथ नोट और नेवर भी नहीं आता है। Clear? Simple present tense basically use करते हैं, फ्यूचर भी नहीं आता है मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है। सिंपल पास्ट भी यूज़ कर सकते हैं, डजेंट मेक एनी डिफरेंस, लेकिन Until और Unless के साथ will shall कभी भी हम यूज़ नहीं करते, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलें अब देखो एक सेंटेंस देखो, टेस्ट योरसेल्फ, आप वीडियो को पॉज करें और मुझे बताइए इसके अंदर क्या मिस्टेक है। Until और unless you are dedicated to your studies you can not expect success. अब आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे कंडीशन है, हाँ डेफिनेटली कंडीशन है कि यदि आप डेडिकेटेड नहीं होंगे तो आपको कामयाबी भी नहीं मिलेगी। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती तो ये भी नहीं होगी, मतलब कंडीशन बताना है, टाइम नहीं, तो Until गया Unless आया। आप वीडियो को पॉज करते चलिए, पहले खुद बनाइए फिर देखिए आंसर को। We will wait for Tanu until और Unless she arrives. अब बताओ she arrives मतलब जब तक वो आ नहीं जाती तब तक हम वेट करेंगे। अब आप कुछ लोग हिंदी से करने की कोशिश करें तो हिंदी सही लगेगी आपको कि यदि वो आ नहीं जाती तब तक हम वेट, यदि वो आ नहीं जाती हम वेट करेंगे। हिंदी मत लगाओ, हिंदी लगाओगे तो आप हमेशा आपको सारी चीज़ें सही लगेंगी। आप टाइम पीरियड देखो, उसके आना, उसका आना एक टाइम को शो करता है ना कि वो आएगी, जब भी आएगी, टाइम को शो कर रहा है। तो टाइम पीरियड के लिए बेटा हम Until यूज़ करते हैं, Unless नहीं, कि we will wait for Tanu until she arrives, जब तक वो नहीं आती हम वेट करेंगे। जैसे और देखते हैं इसके अंदर बताने की कोशिश करो, बड़ा प्यारा सेंटेंस है, आपको ध्यान आ रहा है। He can not withdraw all his money unless he does not give advance notice. आपने देखा कंडीशन तो है कि यदि एडवांस नोटिस नहीं देगा तो विड्रॉ नहीं कर सकता, लेकिन आपने एक चीज़ नोट करी, Unless भाई नेगेटिव वर्ड होता है तो इसके साथ हम नोट का यूज़ नहीं करेंगे, तो फिर do does भी नहीं आएगा। Do does क्योंकि नोट या इंटेरोगेटिव में आता है, या नेगेटिव में या इंटेरोगेटिव में, नोट तो हटा दिया और इंटेरोगेटिव है नहीं तो ही सिंगुलर है, तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में इसे सिंगुलर करेंगे ना। Until he gives advance notice. Point सबको समझ में आ रहा है। I lived with my parents until और Unless I was seventeen. अब तक मैं सत्रह का नहीं हो गया तब तक मैं खतरा के साथ रहा, मतलब पेरेंट्स के साथ रहा, ठीक है। जब तक मैं सत्रह का नहीं हो गया तब तक मैं पेरेंट्स के साथ। देखो टाइम शो कर रहा है, टाइम शो कर रहा है तो बेटा Until आएगा, Unless नहीं। आपको देखते ही पता लग रहा है कि कहाँ कंडीशन है और कहाँ टाइम है। जैसे इस वाले सेंटेंस में देखो कंडीशन है या टाइम है।
You can not get admission in Delhi University unless या until you have scored good grades in the higher secondary examination. Condition रख रहा है एक, टाइम नहीं रखना है, कंडीशन कि अगर अच्छा स्कोर नहीं करोगे तो एडमिशन भी नहीं मिलेगा। अगर कंडीशन रख रहा है तो फिर क्या आएगा, Unless Until नहीं आएगा। तो देखिए इसका आंसर क्या है, Unless है। इसके अंदर बताओ, Rahul can not vote until और Unless he turns eighteen, जब तक वो अठारह का नहीं हो जाता तो वो वोट नहीं कर सकता। अब देखो आपको लग रहा होगा कंडीशन है कि जब तक ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती तब तक ये भी नहीं होगी, लेकिन आप देखिए कि टाइम पीरियड आ गया साथ में। टाइम पीरियड आ जाने से आप फिर कंडीशन मत देखिए कि Unless लगा दो, नो, टाइम पीरियड आ जाए तो बस आपने फिर वहां पे Until का ही यूज करना है कि Until ही टर्न्स, जब तक वो इतने का नहीं हो जाता, अठारह साल आप देख रहे हैं एक टाइम पीरियड है, डेफिनेट टाइम पीरियड है। तो जहां जहां आपको डेफिनेट टाइम पीरियड दिखे आप आंख बंद करके वहां Until लगा दीजिए। क्लियर है। Once Tanu starts playing badminton she will continue until और Unless she wins. बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, वीडियो को पॉज करो और बनाओ पहले। चलो देखो, जब एक बार तनु बैडमिंटन खेलना शुरू कर देती है तो वो तब तक खेलती रहती है जब तक वो जीतती नहीं है, या वो तब तक खेलती रहती है यदि वो जीतती नहीं है। आप ध्यान से देखो, हिंदी रखोगे मैंने कहा दोनों सही लगेंगे। अब आप देखो कॉन्सेप्ट को, वो कैसे, अगर मैं इसे मान लो कंडीशन मान लेता हूँ कि अगर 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 वो जीतती नहीं है तो वो कंटिन्यू करती रहेगी, लेकिन वो कभी ना कभी तो जीतेगी, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, यस और नो। ऐसा तो है नहीं कि भाई वो जीतेगी ही नहीं, यस और नो। हो भी सकता है चलो ना भी जीते, लेकिन ये एक टाइम को शो कर रहा है। ध्यान से देखो कि जैसे अब पहला मैच हुआ, दूसरा मैच हुआ, तीसरा मैच हुआ, अब मैच टाइम पीरियड होता है ना भाई, एक घंटा चला, दो घंटा चला, तीन घंटा चला, अब वो फाइनली जीत गई, जीत गई तो अब वो खेलना बंद कर देगी, अदरवाइज वो कंटिन्यू करती रहेगी। तो जब तक ये टाइम पीरियड चलेगा ये वाली चीज़ भी चलेगी। बात समझ में आ रही है क्या? तो Until आना चाहिए यहाँ पे, Unless नहीं, कि once Tanu starts playing badminton she will continue until she wins. जब तक वो जीत नहीं जाती है ना तब तक वो खेलेगी। तो ये टाइम पीरियड को शो कर रहा है, Until she wins, कभी तो जीतेगी वो, हाँ कि ना। चलें जी, चलो जी आगे चलते हैं। No one can help you unless और until you tell us the problem. बहुत आसान चीज़ है। No one can tell, no one can help you unless और until you tell us the problem. अब यहाँ पे कंडीशन है कि अगर आप प्रॉब्लम नहीं बताओगे तो आपको कोई हेल्प भी नहीं करेगा, प्रॉब्लम नहीं बताओगे तो हेल्प भी नहीं करेगा। अब आप सोच रहे हो Until लगा दे सर यहाँ पे, Until भाई Until के लिए परफेक्ट आपको टाइम पीरियड चाहिए, डेफिनेट टाइम पीरियड चाहिए। लेकिन अब भाई कोई ना ही बताए भाई प्रॉब्लम, कब तक नहीं बताएगा, एक साल, दो साल, चार साल, कोई ना ही बताए तो प्रॉब्लम, फिर हेल्प कैसे करेगा कोई तुम्हारी? तो कोई डेफिनेट टाइम पीरियड का सेंस नहीं आ रहा है, इसलिए भाई Until नहीं Unless. एक टाइम पीरियड का सेंस आ जाए तो आप आंख बंद करके वहाँ Until लगा दो, अदरवाइज वहाँ पे Unless लगाना है। ठीक है दोस्त, चलें, पक्की बात। चलिए तो कुछ क्वेश्चंस मैंने आपके लिए छोड़े हैं, ये क्वेश्चंस आप फटाफट से देख लीजिए। मैं एक बार अपनी वीडियो को हाइड कर लेता हूँ।
तो आप वीडियो को पॉज कर दीजिए अभी के अभी और क्वेश्चंस को बनाइए। First, second, third, fourth, fifth, total पाँच क्वेश्चन है। मैंने हर क्वेश्चन में एक पार्ट को अंडरलाइन किया, आपने बताना है कि जो अंडरलाइन पार्ट है वो सही है या गलत है, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में अपना आंसर बताइएगा, मैं फर्स्ट कमेंट के अंदर जो इसके आंसर्स हैं, जो राइट आंसर होगा वो पिन करवा दूंगा, तो आप आंसर मैच कर लेना कि सही है या गलत है, लेकिन जवाब सभी बच्चों ने देने हैं। क्लियर। इसके अलावा अगर आपको इस सेशन का पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel Tarun Grover English आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप रिवाइज करना चाहें तो, ठीक है। और आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा, चीज़ें सीखने को मिली होंगी। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और आपको देनी है कि जैसा आप जानते हैं अनअकैडमी जो प्लस है वो हर हफ्ते कोई ना कोई स्कॉलरशिप टेस्ट को कंडक्ट करवाता रहता है। इस बार इनका साल में जो एक बार इवेंट होता है वो शुरू हो रहा है। ये है एक ही दिन का इवेंट है वैसे, ये ट्वेंटी सेवन्थ फेब को होगा, पहले ये ट्वेंटी फेब को होना था। ये बेसिकली एक स्कॉलरशिप टेस्ट है और एक बहुत बड़े लेवल का टेस्ट है, पैन इंडिया लेवल का है। इसके अंदर सभी जो एग्जामिनेशन के बच्चे हैं, चाहे वो SSC की तैयारी कर रहे हो, बैंक की कर रहे हो, रेलवे की कर रहे हो, सभी टाइप के बच्चे इस एग्जामिनेशन को दे सकते हैं। ये एक स्कॉलरशिप टेस्ट है जिसमें आप बढ़िया परफॉर्म करेंगे तो आप एट द सेम टाइम कुछ विन भी कर सकते हैं। प्राइजेज आप लोगों के सामने हैं। बैंक वाले बच्चों के लिए दस बजे है, SSC वालों के लिए दो और रेलवे वालों के लिए पाँच बजे लाइव होगा। रिकॉर्डिंग नहीं दे सकते, आपको एनरोल करना है। इसके अंदर डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, एनरोल कर लीजिए। एनरोल ऐसे नहीं होगा, अनलॉक कोड मांगेगा तो वहाँ पे आप टी ट्रिपल फाइव मेरा अनलॉक कोड है, आप इसको लगा देंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा और आप एनरोल कर लीजिएगा और टेस्ट भी आप दे पाएंगे। बाकी आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं, सेशन अच्छा लगा। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। कोई और अगर आपको कोई चीज़ पढ़नी है, सीखनी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में वो भी बताइए। बाकी मुलाकात करते हैं अगले सेशन के अंदर, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, टेक केयर।